हेलो एवरीवन, आज हम बात करेंगे MAKE IN INDIA PROGRAMME के पार्ट टू की। लास्ट वीडियो लेक्चर के अंदर हमने डिस्कस आउट किया था कि जो MAKE IN INDIA PROGRAMME है ये कब स्टार्ट किया, किसने इसको स्टार्ट किया और इसके बेसिक ऑब्जेक्टिव क्या हैं। तो आज जो हम बात कर रहे हैं basically MAKE IN INDIA PROGRAMME में कि MAKE IN INDIA PROGRAMME में कौन से ऐसे PROMINENT SECTOR हैं जिनको आइडेंटिफाई किया गया है, जिनको पहचाना गया है कि जिनसे हम क्या कर सकते हैं, अगर हम उनको थोड़ा सा उनको बढ़ाएँ, उनको थोड़ा सा डेवलप करें तो इससे हमारी जो प्रोडक्शन की एक्टिविटीज़ हैं तो उनको बढ़ाया जा सकता है। तो ऐसे कुछ जो एरियाज़ हैं, जो कुछ सेक्टर हैं, उनको हम इस वीडियो लेक्चर के अंदर डिस्कस करेंगे। देन इसके अलावा MAKE IN INDIA PROGRAMME के जो स्ट्रॉन्ग पॉइंट है वो क्या है और MAKE IN INDIA PROGRAMME के अंदर क्या-क्या कमियाँ हैं और उन कमियों को किस तरह से रिमूव किया जा सकता है, उन लिमिटेशंस को कैसे कम किया जा सकता है, तो उनके रिगार्डिंग क्या-क्या सजेशंस हो सकते हैं। तो आज जो ये सारे टॉपिक है वो इस वीडियो लेक्चर के अंदर हम डिस्कस आउट करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं PROMINENT SECTOR identified for MAKE IN INDIA। MAKE IN INDIA के लिए ऐसे कौन से सेक्टर हैं जिनको आइडेंटिफाई किया गया है? तो उसमें सबसे पहले हम बात करेंगे ऑटोमोबाइल। ऑटोमोबाइल जो इंडस्ट्री है ये बहुत ही ज़्यादा एक हम कह सकते हैं कि हमारी जीडीपी के अंदर इसका बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है। आज के टाइम में अगर हम बात करें तो कोई भी ऐसा पर्सन नहीं होगा, मतलब बहुत रेयरली आप कोई ऐसा पर्सन देखेंगे जिसके पास कोई व्हीकल ना हो। तो मीन्स इसका जो कंट्रीब्यूशन है, चाहे वो जीडीपी की बात हम कर रहे हैं या हम एम्प्लॉयमेंट को प्रोवाइड करने की बात कर रहे हैं, तो उन सब में ऑटोमोबाइल का बहुत एक इम्पोर्टेंट प्लेस है। वर्ल्ड में अगर हम ट्रैक्टर की बात करें कि जो ट्रैक्टर मैन्युफैक्चरिंग की अगर हम बात कर रहे हैं तो 45% का जो इंडस्ट्री 45% का इसका कंट्रीब्यूशन है। ठीक है, बहुत सारे ऐसे एरियाज हैं कि ट्रैक्टर में तो पहला हम फर्स्ट इसको प्लेस पे रखते हैं। बस के बस के मैन्युफैक्चरिंग में सेकेंड लार्जेस्ट बस मैन्युफैक्चरर है हमारा India, second largest two wheeler manufacturer है, fifth largest commercial vehicle manufacturer है and six largest car manufacturer in world है। तो इससे क्या है कि मतलब अगर हम इसकी बात कर रहे हैं, ऑटोमोबाइल की बात कर रहे हैं, तो इससे बहुत एक इम्पोर्टेंट रोल ये प्ले करता है हमारी इकोनॉमी के डेवलपमेंट में। इंडिया के अंदर जो मिडिल इनकम के लोग होते हैं, जो मिडिल इनकम की क्लास है, उनका लाइफस्टाइल अब बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है और आज के टाइम में तो लोन की इतनी फैसिलिटीज़ अवेलेबल हैं कि किसी व्हीकल को ख़रीदना अब मुश्किल नहीं रहा। टोटल पॉपुलेशन के अंदर जो यंग पॉपुलेशन है उनकी परसेंटेज बहुत ज़्यादा है। इसके अलावा लोग क्या चाहते हैं, वो एक हाई स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग पर जीना चाहते हैं।
तो इसी वजह से जो मोटर जो ऑटोमोबाइल कंपनीज़ हैं वो बहुत ज़्यादा डेवलप कर रही है, बहुत ज़्यादा वो इफ़ेक्टिवली काम कर रही है। इंडिया के अंदर भी गवर्नमेंट ने बहुत सारी ऐसी जो फॉरेन कंपनीज़ हैं तो उनको इनवाइट किया है, जैसे टोयोटा है, हुंडई का हम एग्जांपल ले सकते हैं, सुजुकी है, फोक्सवैगन वगैरह। तो ये सब क्या है, इन्होंने अपने जो प्रोडक्शन प्लांट है वो इंडिया के अंदर इस्टेब्लिश कर रहे हैं, ठीक है। और ये जो फॉरेन ऑटोमोबाइल कंपनीज़ हैं वो इंडिया में वो सिर्फ अपने ही जो प्रोडक्शन सेंटर है वहीं पर अपने व्हीकल नहीं बना रही हैं, अदरवाइज़ वो क्या कर रही है, मतलब वो तो बना रही है और साथ में वो इन जो यहाँ पर जो चीज़ें बनती हैं उनको बाहर जाकर भी उनको सेल किया जा सकता है, ठीक है। तो इसके अंदर जो हमारी इंडियन इंडस्ट्रीज़ हैं तो ऑटोमोबाइल के अंदर कुछ ऐसे जो टूल वगैरह लगाए जाते हैं, कुछ पार्ट्स लगाए जाते हैं जो उनके थ्रू बनाए जाते हैं। That means overall बहुत ज़्यादा जो है इसका, इसकी वजह से इकोनॉमी हमारी ग्रो कर रही है। सेकेंड हम बात करते हैं इसमें जो सेकेंड टाइप की इंडस्ट्री है तो उसके अंदर आती है इंजीनियरिंग इंडस्ट्री। इंजीनियरिंग इंडस्ट्री कि इंडिया में लास्ट के कुछ ईयर्स में जो इंजीनियरिंग इंडस्ट्रीज़ हैं उसने बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट किया है। इंजीनियरिंग इंडस्ट्रीज़ में बहुत सारे ऐसे एरियाज़ हैं जिनको इंक्लूड किया गया है, जैसे एनर्जी है, स्टील है, ऑयल एंड गैस का है, ऑटोमोबाइल है, इलेक्ट्रॉनिक्स वगैरह हैं, तो उनके ऊपर काफ़ी इफेक्ट पड़ा है। इंडिया में आज के टाइम में बहुत ज़्यादा मतलब एक स्किलफुल हम इंजीनियर कह सकते हैं और वो कम लेबर पर अवेलेबल होते हैं। तो इंडिया इंडिया में क्या किया जा रहा है, इनकी डेवलपमेंट के लिए, इन एरियाज़ की जो इन इंजीनियरिंग इंडस्ट्रीज़ हैं इनकी डेवलपमेंट के लिए हंड्रेड परसेंट एफ डी I को इनवाइट किया है, उसकी परमिशन दे दी गई है। अब आज जो है वो इंजीनियरिंग इंडस्ट्रीज़ के अंदर फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट हंड्रेड परसेंट की हो सकती है। केमिकल एंड पेट्रोकेमिकल्स इंडस्ट्रीज़ की, केमिकल एंड पेट्रोकेमिकल इंडस्ट्रीज़ के अंदर क्या इंक्लूड किया गया है, केमिकल एंड पेट्रोकेमिकल में भारत को अगर हम इंडिया को मान के चले तो केमिकल्स के मैन्युफैक्चरिंग में ये बहुत, मतलब हम कह सकते हैं कि बहुत बड़ा ये प्रोड्यूसर है। एग्रीकल्चर के जो केमिकल्स हैं उसके प्रोडक्शन में इसका जो प्लेस है वो इंडिया के अंदर, मतलब पूरे वर्ल्ड के अंदर ये फोर्थ प्लेस पर आता है। जो डाइंग के केमिकल्स हैं तो उसका भी बहुत बड़ा एक कंट्रीब्यूशन इंडिया का है। तो हम कह सकते हैं कि इंडिया का जो केमिकल इंडस्ट्रीज़ हैं बहुत ज़्यादा, बहुत अच्छे से वो काम करती हैं। तो इसमें भी गवर्नमेंट ने ऑटोमेटिक रूट के थ्रू 100 परसेंट एफ डी I की परमिशन दे दी है, क्योंकि अगर ये डेवलप होती हैं तो इससे क्या होगा, इससे पूरी हमारी जो इकोनॉमी है वो डेवलप हो सकती हैं। नेक्स्ट जो इंडस्ट्री इसमें हम इंक्लूड करेंगे that is textile. Textile India का वर्ल्ड के अंदर टेक्सटाइल इंडस्ट्री की फॉर्म में बहुत अच्छी इमेज है।
इंडिया वर्ल्ड में बहुत बड़ा कॉटन और जूट इंडस्ट्रियलिस्ट के फॉर्म में माना जाता है। फाइबर और सिल्क के प्रोडक्शन में भी इंडिया बहुत अच्छे प्लेस पर है। तो इंडिया का टेक्सटाइल के अंदर बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन होता है। इंडिया का जो टोटल अगर हम बात करें कि एक्सपोर्ट में टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज़ का बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है। इसमें, इसका रीज़न ये भी हम कह सकते हैं कि इंडिया के अंदर अच्छे स्किल वाले जो लोग हैं, जो ह्यूमन रिसोर्सेज होते हैं, वो कम लेवल पर अवेलेबल होते हैं। अच्छी क्वालिटी की वजह से क्वालिटी अच्छी होती है, ठीक है, कम प्राइस पर अवेलेबल हो जाती हैं, जो क्वालिटी इनपुट हमें रिक्वायर्ड होते हैं वो कम प्राइस पर अवेलेबल होते हैं। और गवर्नमेंट भी इस तरह की इंडस्ट्रीज़ को प्रमोट कर रही हैं। जैसे इन इन इंडस्ट्रीज़ के लिए जो कैपिटल जो हमें टेक्निक्स की रिक्वायरमेंट है तो उनको हम आसानी से बाहर से इंपोर्ट कर सकते हैं। टैक्सेशंस में भी कई तरह की कंसेशंस वगैरह दिए गए हैं, कंसेशनल रेट पर लोन प्रोवाइड किए जाते हैं। तो टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज़ को बहुत ज़्यादा डेवलप करने के एफर्ट्स किए जा रहे हैं। नेक्स्ट जो इंडस्ट्रीज़ हैं जिसको आइडेंटिफाई किया गया है, जो प्रोमिनेंट सेक्टर में इंक्लूड किया गया है, that is IT हमारा जो सेक्टर है, बी बी पी एम और IT sector, information technology and business process management. World में इंडिया का जो IT sector है इसकी इमेज भी बहुत ज़्यादा अच्छी है। चाहे अगर हम <clears throat> employment के क्रिएशन की बात करें <clears throat> या हम एक्सपोर्ट की बात करें तो IT industry बहुत अच्छा रोल प्ले करती हैं। तो इसको भी इसको भी डेवलप करने के लिए MAKE IN INDIA PROGRAMME में इसको एक इंपॉर्टेंट प्लेस दिया गया है। Then ऐसे ही जो नेक्स्ट इंडस्ट्रीज़ हैं उसमें इंक्लूड किया गया है इलेक्ट्रॉनिक इंडस्ट्रीज़। इलेक्ट्रॉनिक इंडस्ट्री भी बहुत तेज़ी से डेवलप करती है इंडिया के अंदर। तो इंडिया में जो इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट है, जैसे टेलीकॉम के जो इक्विपमेंट है, एलईडीज़ हैं, मेडिकल इक्विपमेंट्स हैं, ऑटोमोबाइल हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स इक्विपमेंट्स वगैरह हैं, तो इनकी जो डिमांड है वो बहुत ज़्यादा है। तो गवर्नमेंट भी इनको प्रोड्यूस करने के लिए बहुत ज़्यादा मोटिवेट करती हैं। जैसे <clears throat> capital में कई तरह की सब्सिडीज़ दी जाती हैं, <clears throat> concessional पर लोन प्रोवाइड किए जाते हैं, इनकम टैक्स में कई तरह के कंसेशंस दिए जाते हैं। That means बहुत इंपॉर्टेंट रोल है ये। Then next हम बात करते हैं डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग की। तो इंडिया ने अपने जो डिफेंस जो इक्विपमेंट है तो उससे रिलेटेड भी जो पहले जो नीड थी तो उनको बेसिकली बाहर से इंपोर्ट किया जाता था। गवर्नमेंट को हर बार 20 बिलियन के नियर अबाउट अमेरिकन डॉलर, ठीक है, इसके लिए इंपोर्ट करने पड़ते हैं जो इक्विपमेंट्स वगैरह है, डिफेंस इक्विपमेंट्स हैं जो डिफेंस के लिए। तो इंडिया में, इंडिया के अंदर इंपोर्ट को, इंपोर्ट के ऊपर जो हमारी डिपेंडेंस है तो उनको कम करने के लिए तो इंडिया के अंदर ही डिसइन्वेस्टमेंट की तरफ ज़्यादा जोर दिया गया है।
गवर्नमेंट ने क्या किया है, जो प्राइवेट सेक्टर है तो उसको भी कुछ इक्विपमेंट्स को बनाने की परमिशन दे दी है। पहले सारा का सारा ये जो सारा होता था आर्म्स एंड उनको बनाने का जो काम होता था वो सिर्फ पब्लिक सेक्टर के थ्रू किया जाता था, लेकिन अब जो है वो प्राइवेट सेक्टर को भी कुछ एरियाज़ हैं उनको दे दिए गए हैं। तो आ, इंडिया में जो है वो ऑटोमेटिक रूट से 49 परसेंट तक के फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट की परमिशन दे दी गई है। और अगर हम अप्रूव्ड रूट की बात करें तो वहाँ से 100 परसेंट तक की जो इन्वेस्टमेंट है वो एफडीआई की फॉर्म में हो सकती हैं। That means इसको इम्प्रूव करने के लिए भी काफ़ी लिबरल जो पॉलिसीज़ हैं उनको अपनाया गया है। रेलवेज़, इंडिया के अंदर रेलवेज़ का बहुत बड़ा नेटवर्क है, ठीक है। इसमें जो है जो जो लोग ट्रैवल करते हैं तो उनका जो नंबर है वो बहुत ज़्यादा है, ठीक है। ऐसे ही जो मालगाड़ियाँ वगैरह होती हैं तो उनका भी नंबर बहुत ज़्यादा है। तो रेलवेज़ के ऊपर भी बहुत एक तरह से इसको डेवलप करने के लिए एफर्ट्स किए जा रहे हैं। नेक्स्ट है फार्मास्यूटिकल। तो फार्मास्यूटिकल में भी इसको भी एक PROMINENT सेक्टर की कैटेगरी में लिया गया है। तो भारत के अंदर जो फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज़ हैं वो भी काफ़ी तेज़ी से डेवलप हो रही हैं, ठीक है। इसके ऊपर भी काफ़ी ज़्यादा काम किया जा रहा है। अब तो ये है कि कोरोना के टाइम की वजह से तो हर तरह की इंडस्ट्रीज़ को काफ़ी ज़्यादा लॉसेस तो हो रहे हैं, लेकिन फिर भी गवर्नमेंट के ये एफर्ट्स हैं कि इनको ज़्यादा से ज़्यादा इनको और ज़्यादा डेवलप किया जाए। Then next जो आता है that is construction sector. Construction sector में भी पहले तो इंडिया बहुत अच्छे से बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन इंडिया का होता था। धीरे धीरे थोड़ा सा है कि सिचुएशंस थोड़ी क्रिटिकल होने की वजह से इनमें कहीं ना कहीं कमी तो आई है, लेकिन फिर भी जैसे कमर्शियल मॉल है, स्मॉल स्मार्ट सिटीज़ की अगर हम बात करें, टाउनशिप वगैरह हैं, जो रेजिडेंशियल एरियाज़ हैं, तो इनको भी इम्प्रूव करने के लिए भी एफडीआई को इनवाइट किया गया है। फूड प्रोसेसिंग, फूड प्रोसेसिंग में भी इंडिया का बहुत बड़ा ये फूड प्रोसेसिंग जो इंडस्ट्रीज़ हैं तो वो भी बहुत बड़ा एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। इसका मेन रीज़न ये है कि इंडिया जो है वो एक एग्रीकल्चरल हम कह सकते हैं कि जो अगर हम फूड इंडस्ट्रीज़ की बात कर रहे हैं, फूड प्रोसेसिंग की बात कर रहे हैं, तो इंडिया एक rich agricultural resource based country है। इंडिया का वर्ल्ड में जैसे बनानास के प्रोडक्शन में, मैंगोज़ के प्रोडक्शन में, पपायाज है, जिंजर है, लेमन है, तो इन सब में फर्स्ट इंडिया का जो रैंक है वो फर्स्ट प्लेस पर आता है। Then इसके अलावा शुगर केन है, सनफ्लावर ऑयल्स हैं, ड्राई बीन्स हैं, तो इनमें इनका सेकंड नंबर पर आता है। कैश्यू नट्स हैं, कोकोनट्स हैं, गार्लिक, अनियन, ग्रीन पीस हैं, पोटैटोज़ हैं, राइस, टी, वीट, टोमेटोज़, तो इनमें इंडिया का थर्ड प्लेस है। तो मीन्स एग्रीकल्चर के अंदर इंडिया बहुत इफेक्टिवली काम कर रहा था। तो सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट ने इंडस्ट्रीज़ को डेवलप करने के लिए कई तरह की कैपिटल सब्सिडीज़ दी हैं। That means बहुत इफेक्टिवली ये काम करती हैं। Then next हम बात करते हैं टूरिज़्म एंड हॉस्पिटैलिटी की। इंडिया में टूरिज़्म और हॉस्पिटैलिटी ये भी बहुत आ, बहुत बड़ा एक मतलब ये भी बहुत बड़े अर्नर है इंडिया के लिए। तो इंडिया में बहुत सारी ऐसी हेरिटेज साइट्स हैं।
कितना टाइम लगेगा?
ऐसे टूरिस्ट प्लेसेस हैं जहाँ पर बाहर से लोग आते हैं। इससे हमारी जो एम्प्लॉयमेंट है वो भी बहुत बहुत ज़्यादा बढ़ा है और आ, हमारा जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो भी बहुत ज़्यादा डेवलप हुआ है। तो गवर्नमेंट होटल इंडस्ट्रीज़ को बहुत ज़्यादा मोटिवेट कर रही हैं, उनको प्रमोट किया जा रहा है। नेक्स्ट जो इंडस्ट्रीज़ हैं that is health and wellness. India में आयुर्वेदा, योगा, ठीक है, इसके ऊपर भी इंडिया की जो एक अगर हम वर्ल्ड में देखें तो बहुत अच्छी इमेज है। ना कि ना सिर्फ इंडिया में बल्कि जो पूरा ऑल ओवर the world है, जो हमारा आयुष हम कह सकते हैं, आयुर्वेदा, योगा, यूनानी, सिद्धा, होम्योपैथी, नेचुरोपैथी जो है, तो इन इस तरह की जो मेडिकल अगर हम बात करें कि जो मेडिकल टेक्निक्स है वो इंडिया में बहुत ज़्यादा हैं। आयुष और हर्बल इन प्रोडक्ट के इंपोर्ट में, सॉरी एक्सपोर्ट में इंडिया का सेकंड प्लेस है। तो गवर्नमेंट बहुत मोटिवेट कर रही है इस तरह की इंडस्ट्रीज़ की डेवलपमेंट में। तो ये जो कुछ PROMINENT सेक्टर है जिनको आइडेंटिफाई किया गया है MAKE IN INDIA PROGRAMME में। इसके बाद हम नेक्स्ट बात करेंगे हमारी जो मैन्युफैक्चरिंग पॉलिसी है, नेशनल मैन्युफैक्चरिंग पॉलिसी 2011। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने नवंबर 4 2011 को एक नेशनल मैन्युफैक्चरिंग पॉलिसी को अनाउंस किया था। इस पॉलिसी का जो मेन मोटिव था जीडीपी को बढ़ाना था और 100 मिलियन एडिशनल एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ को क्रिएट करना था। इस पॉलिसी के अंदर क्या किया गया था कि जो बेसिक ऑब्जेक्टिव था, जो हमारा टेक्निकल बैकवर्डनेस थी और जो हमारा स्किलफुल जो ह्यूमन रिसोर्स की हमारे पास कमी थी, बैटरी ENVIRONMENT है, टेक्नोलॉजिकल बैकवर्डनेस है, inadequate availability of skill man power है, तो ये कुछ कमियाँ हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर एडिक्वेट नहीं है, तो इन सबको रिकॉग्नाइज किया गया। ठीक है, इसके लिए मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर को बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस दी गई है। तो गवर्नमेंट ने उसी को एक मल्टीप्लायर की फॉर्म में माना है। तो गवर्नमेंट ने इसकी डेवलपमेंट के लिए ही एक इस पॉलिसी को इंट्रोड्यूस किया है। तो ये जो पॉलिसी है बेसिकली इसका जो मेजर ऑब्जेक्टिव है नेशनल मैन्युफैक्चरिंग पॉलिसी का, इसका जो मेजर, मेजर ऑब्जेक्टिव था जीडीपी को 2022 तक 25% तक इंक्रीज़ करना था और जॉब क्रिएशन को 100 मिलियन एडिशनल जॉब में उसको इंक्रीज़ करना था। ग्लोबल कॉम्पिटिटिवनेस को फेस करना, डोमेस्टिक वैल्यू एडिशन वगैरह, टेक्नोलॉजिकल डेप्थ को बढ़ाना, environmental sustain, sustainability of growth, तो ये सारी जो चीज़ें हैं वो नेशनल मैन्युफैक्चरिंग पॉलिसी 2011 के अंदर इंक्लूड की गई हैं। तो बेसिकली क्या है कि मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज़ को प्रमोट करना ही इस तरह की पॉलिसी का मेन मोटिव था।
मेन फीचर्स क्या है नेशनल मैन्युफैक्चरिंग पॉलिसी के? तो सबसे पहला प्रमोटिंग एम्प्लॉयमेंट इंटेंसिव इंडस्ट्री। सबसे पहला जो फीचर है एम्प्लॉयमेंट इंटेंसिव इंडस्ट्रीज़ को प्रमोट करना, जैसे टेक्सटाइल है, गारमेंट्स वगैरह है, जैम्स हैं, ज्वेलरी है, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड हो सके। सेकेंड जो इसकी फीचर है promoting capital goods industries. Capital goods industry को हम मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर की मदर इंडस्ट्री की तरह मान सकते हैं, क्योंकि कोई भी मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री बिना मशीनों के नहीं चलाई जा सकती हैं। तो ये जो इंडस्ट्रीज़ हैं इसने सिर्फ इंडिया इंडियन इकोनॉमी में कुछ आ, क्या है कि उतना ज़्यादा इसका ग्रो नहीं हो पाया जितना हम लोग चाहते थे। चाहे प्राइवेट सेक्टर है, पब्लिक सेक्टर है, उन्होंने बहुत ज़्यादा एफर्ट्स तो किए हैं, ठीक है। स्पेशल फोकस भी जो है वो मशीन टूल वगैरह के ऊपर, हैवी इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट वगैरह के ऊपर, माइनिंग इक्विपमेंट के ऊपर। तो जो बेसिकली जो मैन्युफैक्चरिंग पॉलिसी बनाई गई है तो उसमें यही है कि इन सारी इंडस्ट्रीज़ को डेवलप किया जाए। Promoting industries with strategic significance. Basically जो कुछ इंडस्ट्रीज़ हैं जिनमें स्ट्रैटेजिक सिग्निफिकेंस है, जिसमें सस्टेनेबल डेवलपमेंट को बढ़ाया जा सके, नेशनल सिक्योरिटी को प्रोवाइड किया जा सके, तो इसमें भी नेशनल मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री के अंदर भी जो पॉलिसी बनाई गई है तो इनको भी प्रमोट करने की बात हो रही है। नेक्स्ट uh, जो इसमें इंक्लूड किया गया है promoting industry where India enjoy competitive advantage. तो जहाँ पर इंडिया बाकियों की कंपैरेटिवली बहुत अच्छे से कर सकता है, जहाँ पर उसको कॉम्पिटिटिव एडवांटेज मिल सकता है, तो उसमें भी मैन्युफैक्चरिंग पॉलिसी के अंदर इसको इंक्लूड किया गया है। Promoting M S M E, micro small medium enterprises. तो माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस का भी कंट्रीब्यूशन मैन्युफैक्चरिंग में बहुत ज़्यादा है। तो बेसिकली मैन्युफैक्चरिंग पॉलिसी के अंदर इस तरह की इंडस्ट्रीज़ को कई तरह के इंसेंटिव दिए गए हैं ताकि इनको प्रमोट किया जा सके माइक्रो स्मॉल और मीडियम एंटरप्राइजेस को। तो बहुत बड़ा प्लेस जो है वो इनको दिया गया है। प्रमोटिंग पब्लिक सेक्टर जो एंटरप्राइजेस है, पीएससी को भी प्रमोट करने के लिए भी मैन्युफैक्चरिंग पॉलिसी में प्रोविज़न बनाया गया है। इनको कई तरह की फ्रीडम दे दी गई है, जो जो फ्रीडम है लाइक डिसीजन मेकिंग के बारे में है, ब्यूरोक्रेटिक हर्डल्स को कम किया गया है, पॉलिटिकल इंटरफेरेंस को भी कम किया गया है। नेक्स्ट है टेक्नोलॉजिकल अपग्रेडेशन। कुछ ऐसे एफर्ट्स किए गए हैं जिससे इंडिजीनियस टेक्नोलॉजी को बढ़ावा दिया जा सके, उनको डेवलप किया जा सके। अगर हमारे पास मॉडर्न टेक्नोलॉजी डोमेस्टिकली अवेलेबल नहीं होती है, फिर हमें इसको फ़ॉरेन से इंपोर्ट करना पड़ता है। इसके लिए टेक्नोलॉजी एक्विजिशन और डेवलपमेंट फंड को सेटअप किया जाएगा, तो ये जो प्रोविज़न है वो मैन्युफैक्चरिंग पॉलिसी के अंडर रखा गया है।
तो ये बेसिक फीचर है नेशनल मैन्युफैक्चरिंग पॉलिसी 2011 की। इसके बाद हम बात करते हैं कि MAKE IN INDIA PROGRAMME के अंदर कौन-कौन से ऐसे इश्यूज हैं, कौन-कौन से ऐसे चैलेंजेस हैं जिनको फेस करना पड़ रहा है। सबसे पहले तो जो फर्स्ट चैलेंज हम ले सकते हैं that is shortage of power resources. India के अंदर जो पावर रिसोर्सेज है उनकी बहुत ज़्यादा कमी है, जैसे इलेक्ट्रिकल है, कोल है, ऑयल है। अगर हम बात करें अदरवाइज तो रिसोर्सेज ज़्यादा है, लेकिन जितनी हमारी डिमांड है उसके कंपैरेटिवली रिसोर्सेज कम है। तो हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी का है, थर्मल इलेक्ट्रिसिटी है, तो ये रिसोर्सेज हमारे पास कम अवेलेबल हैं। शॉर्टेज ऑफ कैपिटल, इंडिया तो मतलब इतनी ज़्यादा रिच कंट्रीज़ में नहीं आता है, तो लार्ज और मीडियम साइज़ की जो इंडस्ट्रीज़ हैं उनके पास बहुत ज़्यादा कैपिटल इन्वेस्टेड है, वहाँ पर ज़्यादा कैपिटल इन्वेस्टेड की रिक्वायरमेंट होती है। तो इन इंडस्ट्रीज़ को अपनी जो कैपिटल नीड है उनको स्टॉक मार्केट से पूरी करनी पड़ती है, फिनेंशियल इंस्टीट्यूशन से पूरी करनी पड़ती है, बैंक से मनी बोरो करना पड़ता है। और बहुत ज़्यादा जो है वो स्कैम्स होते हैं स्टॉक मार्केट के अंदर, तो लोग उसके अंदर मनी इन्वेस्ट करना ज़्यादातर अवॉइड ही करते हैं। तो फिनेंशियल इंस्टीट्यूशंस में इनको जितने फंड की रिक्वायरमेंट होती है उतने फंड इनको अवेलेबल नहीं करवा पाती है। तो ये भी बहुत बड़ा एक हमारे, हम कह सकते हैं कि बहुत बड़ा चैलेंज है कैपिटल की शॉर्टेज का। इसके बाद आता है वीक इंफ्रास्ट्रक्चर। तो वीक इंफ्रास्ट्रक्चर में इंडिया के अंदर जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, मतलब हाँ काफ़ी एफर्ट्स किए गए हैं उसको डेवलप करने के लिए, लेकिन फिर भी एज़ कंपेयर टू जो अगर हम बात करें कि जो डेवलप्ड नेशन है तो बहुत ज़्यादा वीक है, चाहे वो रोड है, ट्रांसपोर्टेशन का है, रेलवेज़ हैं, वाटरवेज़ हैं, एयरवेज़ हैं, तो उनमें कहीं ना कहीं अभी बहुत ज़्यादा कमी है। Problem of research and innovation, India के अंदर रिसर्च एंड इनोवेशन भी बहुत बड़ी, मतलब वहाँ पर भी बहुत ज़्यादा लैकिंग्स हैं, तो वहाँ भी बहुत ज़्यादा एफर्ट्स करने की रिक्वायरमेंट है। इंडस्ट्रियल सिकनेस, बहुत सारी ऐसी इंडस्ट्रीज़ हैं जो हम काफ़ी टाइम से, बहुत लंबे टाइम से जो सिकनेस को फेस कर रही है, जिनको सिक डिक्लेयर कर दिया गया है। जैसे कुछ लार्ज, कुछ मीडियम स्मॉल स्केल की इंडस्ट्रीज़ है जिनको सिक डिक्लेयर किया गया है। नेक्स्ट आता है ब्यूरोक्रेटिक हर्डल। तो इंडिया के अंदर भी हमें अगर किसी भी तरह के लाइसेंस वगैरह को लेना होता है, कुछ फॉर्मेलिटीज़ होती है जिनको हमें पूरा करना पड़ता है, तो ब्यूरोक्रेटिक हर्डल्स ज़्यादा हैं। तो इसकी वजह से भी जो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर है वो ग्रो नहीं कर पाता है। और रिजिड लेबर लॉज, जो लेबर के रिलेटेड जो लॉ बने गए हैं वो भी बहुत ज़्यादा रिजिड हैं, तो इससे भी इंडस्ट्रियल यूनिट की फंक्शनिंग में कई तरह की प्रॉब्लम्स आती हैं। तो एम्प्लॉयर जो है वो इनएफिशिएंट वर्कर को रिट्रेंच नहीं कर पाते हैं, जो सरप्लस एम्प्लॉयज़ है उनको रिट्रेंच नहीं कर पाते हैं अगर उनको परमानेंट एम्प्लॉय की तरह अपॉइंट किया गया है, अगर वो रेगुलर एम्प्लॉयज़ हैं। तो यहाँ पर भी बहुत बड़ी जो प्रॉब्लम होती है वो मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज़ को फेस करनी पड़ती हैं। इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट्स होते हैं, कई बार क्या होते हैं कि अगर रिलेशंस अच्छे नहीं हैं तो उस केस में कई बार जो इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट्स हैं वो होने शुरू हो जाते हैं। स्ट्राइक्स होती हैं लॉकआउट्स होते हैं तो इससे क्या रिज़ल्ट इसका रिज़ल्ट क्या होता है कि जो मैन डेज़ हैं उनका बहुत बड़ा एक लॉस होता है प्रोडक्शन हमारा कम हो जाता है प्रॉफिट कम हो जाते हैं। तो इससे भी जो कॉस्ट ऑफ़ प्रोडक्शन है वो इंक्रीज़ हो जाती हैं। तो इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट होने की वजह से भी मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज़ को बहुत बड़ी प्रॉब्लम को फेस करना पड़ता है। Then uh, कुछ और इश्यूज हैं जो MAKE IN INDIA PROGRAMME से रिलेटेड है। First is first one is inefficiency of public sector unit. Public sector unit भी ज़्यादा एफिशिएंटली काम नहीं करता है तो उसकी वजह से भी uh, जो है वो MAKE IN INDIA PROGRAMME जो है वो सक्सेसफुली ऑपरेट नहीं हो पाता है। पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है। इंडिया के अंदर जो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है तो वो भी बहुत बड़ी हर्डल है इस प्रोग्राम को सक्सेसफुल बनाने के लिए। लैक ऑफ एंटरप्रेन्योरशिप, तो ये भी एक बहुत बड़ा रीज़न है जिसकी वजह से MAKE INDIA PROGRAMME को इम्प्लीमेंट करने में एक बहुत बड़ा चैलेंज हमारे सामने है। पुअर ग्लोबल इमेज, हमारी जो इमेज है वो पूरे अगर ग्लोबल लेवल पर देखें तो एक पुअर इमेज की तरह है। Less mobility among workforce, workforce के बीच में भी जो मोबिलिटी है वो बहुत ज़्यादा कम है, ठीक है, बहुत ज़्यादा जो वो मोबाइल नहीं कर सकते हैं जो वर्कफोर्स है हमारी। तो ये भी एक ऐसा रीज़न है कि जैसे जो रूरल एरियाज़ में लोग हैं, जो वीमेन एम्प्लॉयज़ होती हैं, जो रूरल एरियाज़ में एम्प्लॉयज़ होते हैं, तो वो भी इफ़ेक्टिवली मतलब उनको वो काम नहीं कर पाते हैं, तो वो भी एक रीज़न होता है कि जो प्रॉपर वर्क फोर्स है वो अवेलेबल नहीं हो पाती हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे सजेशंस के बारे में कि किस तरह से MAKE INDIA PROGRAMME को इम्प्रूव किया जा सकता है, MAKE INDIA PROGRAMME को स्ट्रेंथन बनाया जा सकता है। तो सबसे पहले है promoting ease of doing business, कि किस तरह से हम बिजनेस को ईजिली कर सकते हैं, जो मीन्स जो फॉर्मेलिटीज़ हैं उनको कम से कम किया जा सकता है। तो अगर ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस हो जाए तो इससे क्या होगा कि हर एक जो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर है वो इफेक्टिवली अपने काम को कर पाएगा। Then development of private sector, private sector efficiently काम करता है। अगर प्राइवेट सेक्टर को डेवलप किया जाए तो मैन्युफैक्चरिंग जो डेवलपमेंट है वो ऑटोमेटिकली हो जाती हैं। Encouragement to capital formation, capital की कमी होने की वजह से मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर इतना एफिशिएंटली काम नहीं कर पाता है, लेकिन अगर कैपिटल फॉर्मेशन को बढ़ावा दिया जाए, उसको एनकरेज किया जाए, सेविंग जो है उनको उनको उनका मोबिलाइजेशन हो, तो उससे क्या होगा, कैपिटल फॉर्मेशन होगी और इससे मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर को मनी अवेलेबल होगा और वो इफेक्टिवली काम कर पाएँगे। डेवलपमेंट ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर, तो इंफ्रास्ट्रक्चर को भी अगर डेवलप किया जाए तो उससे भी क्या होगा, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर की ऑटोमेटिकली डेवलपमेंट होनी शुरू हो जाएगी। मॉडर्न मशीन्स को हम बाहर से इंपोर्ट कर सकते हैं, तो ये भी एक बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन होगा मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर के डेवलपमेंट में, MAKE INDIA PROGRAMME को स्ट्रॉन्ग बनाने में। लेबर रिफॉर्म्स, लेबर से रिलेटेड जो लॉ बने हुए हैं वो बहुत ज़्यादा रिजिड हैं, तो उन लॉज में भी अगर कुछ रिफॉर्म्स लाए जाएँ, कुछ सुधार लाए जाएँ, तो उससे भी जो है वो MAKE INDIA PROGRAMME successful हो सकता है। नेक्स्ट जो आता है focus on research and development. Focus research and development के ऊपर फोकस करके भी MAKE INDIA PROGRAMME को हम स्ट्रॉन्ग बना सकते हैं।
लास्ट में रेगुलर पावर सप्लाई, अगर मैन्युफैक्चरिंग यूनिट को एक रेगुलर पावर सप्लाई मिलती रहे तो उससे भी वो इफेक्टिवली काम कर सकेंगे। So this was all about Make in India programme. मुझे उम्मीद है कि आपको ये टॉपिक समझ में आया होगा। Thanks for watching the video.